हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Tiwari Academy में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जान लेंगे क्लास सेवन के साइंस का फर्स्ट चैप्टर पादपों में पोषण के बारे में, और साथ ही जान लेंगे इस चैप्टर से जुड़े क्वेश्चंस और आंसर्स के बारे में। तो चलिए आज का ये वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, इस चैप्टर का हेडिंग है पादपों में पोषण। तो फ्रेंड्स चलिए ये बात जान लेते हैं कि आखिर इस चैप्टर्स में हमें कौन सी बातें बताई गई हैं। तो फ्रेंड्स इस चैप्टर्स में आपको पादपों यानी डिफरेंट टाइप्स के जो प्लांट्स होते हैं, पौधों होते हैं, उनके ही पोषण के बारे में आपको पूरी तरह से जानकारी दी गई है, जहां पर आपको स्वपोषण, परपोषण, मृतजीवी, परजीवी, विभिन्न प्रकार के पोषणों के बारे में आपको बताया गया है, वह भी पौधों के बारे में, ठीक है ना। बहुत ऐसे पौधे हैं जो अपना पोषण नहीं कर पाते हैं, वो किसी दूसरे प्राणी पर निर्भर रहते हैं। उसके ही बारे में आपको बताया गया है कि वो then किस प्रकार से अपना पोषण की प्रक्रिया को पूरा करते हैं। और साथ में आपको यह बात भी बताई गई है कि पौधे प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में वो किस प्रकार से भोजन का संश्लेषित करते हैं, किस प्रकार से वो भोजन बनाते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए सबसे पहले हम यह बात जान लेते हैं कि आखिर पादपों के पोषण इस चैप्टर्स में आखिर पाद शब्द का आखिर क्या मतलब होता है। तो फ्रेंड्स पादप बहुकोशिकीय प्राणी होते हैं। सबसे पहले बात आपको यह समझना है, यानी इसमें काफी सारी कोशिकाओं से इनका निर्माण होता है। पादप जो होते हैं वो स्वपोषी होते हैं, यानी पादप अपना भोजन खुद बना पाते हैं। और साथ में यह बात भी जान लेनी है कि पादप प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया को संपन्न या फिर पूरा करते हैं, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड, जल और सूर्य के प्रकाश के मदद से ये ग्लूकोज और स्टार्च की उत्पत्ति करते हैं और साथ में ऑक्सीजन को लिबरेट या फिर मुक्त करते हैं। एकमात्र पृथ्वी में एक ऐसा ही मल्टी सेल्ड ऑर्गेनिज्म है जिसे हम पादप कहते हैं, जो ऑक्सीजन को मुक्त करते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम लोग जान लेते हैं कि आखिर पोषण शब्द का आखिर क्या मतलब है। तो फ्रेंड्स जैसा आप सभी जानते हैं कि जिन पोषक पदार्थों को हम आहार के रूप में ग्रहण करते हैं, जिनसे हमारे शरीर के वृद्धि और विकास में सहायता होती है, ठीक है ना, यह पूरा प्रक्रिया ही पोषण कहलाता है। ध्यान से समझना है, पोषण के लिए हमें पोषक पदार्थों की आवश्यकता होती है। और पोषक पदार्थ क्या है, मैंने आपको लास्ट के क्लासेस में भी बताए थे, जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, विटामिन्स ये सभी पोषक पदार्थ हैं और पोषक पदार्थों की ही आवश्यकता होती है और उन्हीं को हम आहार के रूप में ग्रहण करते हैं तो हमारे शरीर का समुचित विकास हो पाता है, वृद्धि हो पाती है, ठीक है ना। और यह पूरी प्रक्रिया ही पोषण कहलाती है। तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी जानते हैं कि पोषण की आवश्यकता सभी जीवधारियों के लिए होती है। पोषण के बिना किसी भी जीवधारी का अस्तित्व संभव नहीं है। तो जैसा आप सभी जानते हैं फ्रेंड्स कि आखिर ये पोषण के लिए हमें किन पोषक पदार्थों को हम पोषक पदार्थ कह रहे हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा आपने लास्ट के क्लासेस में भी पढ़े थे कि पोषक पदार्थ आखिर क्या होते हैं, वे सभी पौष्टिक आहार जो किसी जीवधारी ग्रहण करते हैं अपने समुचित वृद्धि और विकास के लिए, ठीक है ना, उन्हें हम पोषक पदार्थ कहते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी को पता है कि आखिर पोषक पदार्थ क्या होते हैं, जैसा मैंने आपको कुछ देर पहले भी बताया, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, विटामिन्स ये सभी पोषक पदार्थ हैं जो कोई भी जीवधारी अपने शरीर के समुचित वृद्धि और विकास के लिए जो पौष्टिक आहार ग्रहण करते हैं उन्हें हम लोग पोषक कहते हैं या फिर पोषक पदार्थ कहते हैं, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा मैंने आपको कुछ देर पहले ही कहा कि सभी जीवों को पोषण की आवश्यकता होती है। तो फ्रेंड्स, ये पोषण शब्द का आखिर क्या मतलब है? तो फ्रेंड्स, जैसा मैंने आपको इस वीडियो के प्रारंभ में ही पोषण के बारे में कुछ बातें बताई कि सभी जीव जो भी आहार या फिर भोज्य पदार्थों को ग्रहण करते हैं जिनसे उनके शरीर का समुचित विकास हो पाता है, वृद्धि हो पाती है, उन्नति हो पाता है उनके शरीर का, ठीक है ना, वो बढ़ते हैं। यह पूरा प्रोसेस ही पोषण कहलाता है, ठीक है ना। उसको अगर इस तरह से समझें कि जो भी सजीव है वो अपने भोजन को ग्रहण कर रहे हैं और साथ में इस भोजन का जो उपयोग कर रहे हैं जिनसे उनके शरीर का समुचित विकास हो पा रहा है, ठीक है ना, वो धीरे-धीरे बड़े हो रहे हैं पोषक पदार्थों को ग्रहण करके, ठीक है ना। तो ऐसे इस पूरे प्रोसेस को हम लोग पोषण कह रहे हैं। यानी पोषण के बिना वृद्धि संभव है क्या? तो पोषण के बिना वृद्धि संभव नहीं है। और पोषक पदार्थों के बिना क्या पोषण संभव है? तो इसका उत्तर भी होगा नहीं, ठीक है ना। जब आपको पोषक पदार्थ नहीं मिलेंगे तो आपका पोषण भी नहीं हो पाएगा, यह बात भी आपको जान लेनी है। और पोषण सभी जीवधारियों के लिए यह आवश्यक एक एलिमेंट्स है, एक अवयव है। तो फ्रेंड्स, चलिए अब हम लोग जान लेते हैं अगले शब्द के बारे में, वह है स्वपोषण। तो फ्रेंड्स, स्वपोषण का आखिर क्या मतलब होता है? तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी जानते हैं कि जो हम मनुष्य हैं, जितने भी जीवधारी हैं ना, वो अपने भोजन के लिए डायरेक्ट यानी प्रत्यक्ष रूप से या फिर इनडायरेक्ट अप्रत्यक्ष रूप से पौधों पर निर्भर होते हैं। याद रखना है आपको, ठीक है ना। ये हम अपने भोजन के लिए डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रूप में जब पौधों पर निर्भर होते हैं तो अब आपको यह सोचना है कि पौधों अपना भोजन जो है वो किस प्रकार बनाते हैं, ठीक है ना। तो जो पौधे अपना भोजन खुद बनाते हैं, ठीक है ना, सभी प्रकार के पौधे अपना भोजन खुद बनाते हैं, तो हम उन्हें स्वपोषण या फिर स्वपोषी कहते हैं, क्योंकि पौधे अपना भोजन खुद बना लेते हैं। हम अपना भोजन क्या खुद बना पाते हैं? तो इसका उत्तर होगा नहीं, हम अपना भोजन खुद नहीं बना पाते हैं, हम दूसरों पर डिपेंड होते हैं। याद रखना है, हम दूसरे पर निर्भर करते हैं, ठीक है ना, इसीलिए हम कहलाएंगे विषमपोषी। यानी जितने भी जीवधारी जो पौधों पर डिपेंड हैं भोजन के लिए, याद रखना है, जो भी जंतु प्राणी जीवधारी जो पौधों पर निर्भर होते हैं वे अपना भोजन खुद नहीं बना पा रहे हैं, उन्हें हम लोग कह रहे हैं विषमपोषी। और वे सभी पौधे जो अपना जीव, जो अपना भोजन खुद बनाते हैं, उन्हें हम लोग स्वपोषी या फिर स्वपोषण उन्हें हम कहते हैं। याद रखना है आपको ये बातें, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स, हम लोग इस वीडियो में आगे बढ़ेंगे और देख लेंगे कि आखिर स्वपोषी क्या है। जैसा मैंने आपको बताया, स्वपोषी किसे कहते हैं और विषमपोषी आखिर क्या होती है। विषमपोषी, जैसे मैंने आपको कहा कि जंतु और अधिकतर बहुत ऐसे पादप हैं जो अपना भोजन खुद बना नहीं पाते हैं, ठीक है ना, उन्हें हम लोग विषमपोषी कहते हैं। यानी जो प्लांट्स बनाते हैं उन पर ये निर्भर होते हैं। याद रखना है, जो अपना भोजन खुद नहीं बना पा रहे हैं, दूसरों पर निर्भर है, दूसरे प्लांट्स पर निर्भर है, ठीक है ना, उन्हें हम विषमपोषी, और जो खुद बना ले रहे हैं अपना भोजन उन्हें हम स्वपोषी कहते हैं। अब हमें आगे बढ़ना है और जान लेना है कि आखिर पौधे जो है वो किस प्रोसेस से, किस माध्यम से अपना भोजन का निर्माण करते हैं। तो वह माध्यम होता है प्रकाश संश्लेषण का माध्यम, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया। तो फ्रेंड्स चलिए जान लेते हैं इन शॉर्ट में, संक्षिप्त में, कि आखिर प्रकाश संश्लेषण आखिर क्या होता है। यह पोषण की वह विधि है जिसमें पौधे अपना भोजन खुद बनाते हैं, ठीक है ना, खुद पूरा करते हैं, खुद संश्लिष्ट करते हैं, उसे हम लोग प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया कहते हैं। याद रखना है, ये पौधे में होती है प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया। अब है कि पौधे में जो प्रकाश संश्लेषण की जो प्रक्रिया होती है, इसमें यानी खाना बनाने बनाई जो जाती है, पौधे जो अपना खाना खुद बनाते हैं, इसमें उन्हें कुछ कच्चे मालों की भी आवश्यकता होती है। वो कच्चे माल जो है वो आखिर क्या है?
तो फ्रेंड्स, जिस तरह हमें भी खाना बनाने के लिए कच्चे मालों की आवश्यकता पड़ती है, उसी प्रकार पौधों को भी कच्चे मालों की आवश्यकता पड़ती है। वो है पानी, वह है जल, ठीक है ना, वह है कार्बन डाइऑक्साइड, और इसके अलावा आप कह सकते हैं सूर्य के प्रकाश, यानी सूर्य का प्रकाश, कार्बन डाइऑक्साइड, सूर्य का प्रकाश और वाटर यानी पानी। इन तीनों की सहायता से पौधे अपना भोजन का निर्माण करते हैं। इस पूरी प्रक्रिया को हम प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया कहते हैं। और प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में जो स्टार्च है ना, उसका उत्पादन होता है, स्टार्च का उत्पादन होता है, और इसी स्टार्च का उत्पादन में पौधे अपना पोषण करते हैं, ठीक है ना, याद रखना है आपको। और देन क्या होता है, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में पूरा स्टार्च की उत्पत्ति के बाद ऑक्सीजन, ऑक्सीजन लिबरेट होती है, ऑक्सीजन मुक्त होती है वायुमंडल में, ठीक है ना फ्रेंड्स, जैसा आप सभी जानते हैं। अब है हमें जानना आगे कि आखिर ये रंध्र क्या होते हैं। आप देख पा रहे हैं हमारा अगला जो शब्द है वो है रंध्र। ये रंध्र आखिर क्या है? तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी जानते हैं, मानव शरीर में नाक एक विशेष अहम भूमिका अदा करती है सांस लेने में। ठीक जिस प्रकार से मानव शरीर जो नासा छिद्रों के द्वारा जो सांस लेते हैं, उसी प्रकार पेड़ पौधे भी सांस लेते हैं। उनका जो पार्ट्स है उन्हें हम लोग, उनके जो विभिन्न भाग हैं उन्हें हम कह रहे हैं रंध्र। ये रंध्र पत्तियों में, याद रखना है आपको, ये रंध्र पत्तियों में मौजूद होते हैं। रंध्र का सीधा सीधा मतलब होता है एक छोटा सा छिद्र, ठीक है ना, एक छोटे से छिद्र द्वारा ही गैसों का आदान प्रदान होता है पादपों में। याद रखना है, ये पत्तियों में मौजूद होती है। जैसा मैंने आपको कहा कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में पौधों को कार्बन डाइऑक्साइड गैस की आवश्यकता पड़ती है, इसे वो वायुमंडल से लेते हैं। तो इसी रंध्र के माध्यम से वो वायुमंडल में मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड को लेते हैं और इसी रंध्र की सहायता से ये ऑक्सीजन को फिर से वायुमंडल में मुक्त कर देते हैं। यानी गैसों के आदान प्रदान के लिए रंध्र की आवश्यकता होती है। और जिन पौधों में रंध्र कम होते हैं उनके अन्य अंग जो है वो रंध्र के जैसे काम करते हैं, जैसे सुंदरी का पेड़, ठीक है ना, उसमें रंध्रों की संख्या कम होती है, ठीक है ना, इसीलिए उनके जो जड़ होती है ना, वे उनके जड़ जो होते हैं वो भूमि से ऊपर उठे हुए रहते हैं और वो रंध्र का काम करते हैं गैसों के आदान प्रदान के लिए, ठीक है ना। और सुंदरी का पेड़ दलदल वाले क्षेत्र में पाया जाता है, यह बात भी आपको जान लेनी है फ्रेंड्स। अब हम लोग इस वीडियो में आगे बढ़ेंगे और जान लेंगे कि आखिर क्लोरोफिल क्या होता है। तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी जानते हैं, प्रकाश संश्लेषण की जो प्रक्रिया होती है वो पत्तियों में पूरी होती है, यानी प्लांट का, पौधे का वह भाग जो भाग हरा वर्णक द्वारा भरा होता है, ठीक है ना, उसे हम क्लोरोफिल कहते हैं।
बहुत सारे ऐसे पौधे हैं जिनमें पत्तियां मौजूद होती ही नहीं है, ठीक है ना। उनकी पत्तियां चेंज हो जाती है कांटों के रूप में, जैसे आपने लास्ट के क्लासेस में भी पढ़े थे। जैसे नागफनी का पौधा, उसमें पत्तियां मौजूद नहीं होती है, उनके पत्तियां ट्रांसफर हो जाती है, रूपांतरित हो जाती है कांटों के रूप में, और उनके तने में क्लोरोफिल मौजूद होता है, ठीक है ना। क्लोरोफिल होता क्या है? क्लोरोफिल एक हरा वर्णक होता है, एक ग्रीन पिगमेंट होता है, याद रखना है आपको फ्रेंड्स। ये जो हरा वर्णक है ना क्लोरोफिल, इसी में सूर्य के प्रकाश का अवशोषण होता है, इसी पिगमेंट में, इसी वर्णक में। नाम है इसका क्या? क्लोरोफिल। क्लोरोफिल के कारण ही पत्तियों का रंग हरा होता है। और जिस पौधों में पत्तियां मौजूद नहीं होती हैं, वो आप देखोगे उसके अन्य पार्ट से, वो अन्य भागों से वो अपना पोषण को पूरा कर रहे हैं। जैसा मैंने आपको एग्जाम्पल रूप में नागफनी के पौधे के बारे में कहा, उसमें पत्तियां चेंज हो जाती है कांटों के रूप में, वो तनों में, उनके तनों के द्वारा क्लोरो, उनके तनों में क्लोरोफिल होता है और तने जो है खाने बनाने का काम करती है, ठीक है ना। यह बात भी आपको याद रखनी है, क्योंकि आपने लास्ट के चैप्टर्स में भी कुछ बातों को आपको याद रखना है फ्रेंड्स, ठीक है ना। अब है आपको जानना कि आखिर ये क्लोरोफिल जो होते हैं ना फ्रेंड्स, ये क्लोरोफिल सूर्य के प्रकाश को ये संग्रह करने में काफी हेल्प करते हैं, ठीक है ना। अब हमें जानना है कि प्रकाश संश्लेषण की ये प्रक्रिया आखिर होती क्या है। तो फ्रेंड्स, जैसा मैंने आपको कुछ देर पहले ही बताया कि जब पौधे अपना पोषण करते हैं, या पोषण कैसे मुमकिन हो पाता है? प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा। पोषण कब कंप्लीट होगा? जब हमें भोजन मिलेंगी। तो पौधे भी अपना भोजन ग्रहण करते हैं, वह जिस प्रक्रिया का अनुसरण करते हैं उसे हम कहते हैं प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया। इसमें रॉ मटेरियल्स, कच्चे माल, कच्ची सामग्री की आवश्यकता होती है। वायुमंडल से वो कार्बन डाइऑक्साइड, आप देख पा रहे हैं आप पिक्चर्स में कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, जल लेते हैं और सूर्य का प्रकाश जो है उनके पत्तियों पर पड़ता है, जिनसे निर्माण क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट, मंड शर्करा और ऑक्सीजन मुक्त होती है। ये दोनों तैयार होती है और इन तीनों की आवश्यकता पड़ती है इनको, याद रखना है आपको। और ये दोनों वो हम लोगों के लिए तैयार कर देते हैं। कार्बोहाइड्रेट जो है हमें किसमें मात, हमें किसमें पा, कार्बोहाइड्रेट आप सभी को पता है कि हम कार्बोहाइड्रेट को कैसे प्राप्त करते हैं, कौन से खाद्य सामग्री में कार्बोहाइड्रेट पाई जाती है, जैसा आपने लास्ट के क्लासेस में भी पढ़े थे, ठीक है ना। पौधे लेकिन कार्बोहाइड्रेट का निर्माण खुद के पोषण के लिए करते हैं, याद रखना है आपको। खुद का भी तो पोषण उन्हें करना है, उन्हें भी तो जिंदा रहना है, इसीलिए वह उनके खाद्य पदार्थ होते हैं, ठीक है ना।
और ऑक्सीजन को वो लिबरेट करते हैं, मुक्त करते हैं वायुमंडल में, और इसी ऑक्सीजन को हम ग्रहण करते हैं जीवन यापन के लिए, जीने के लिए। क्या ऑक्सीजन के बिना मनुष्य का जीवन जो है वो संभव है? तो इसका उत्तर होगा नहीं। इसीलिए आपको काफी बार बताया जाता है कि वृक्षारोपण, वृक्ष को रोपना काफी जरूरी होता है अगर हमें जीना है तो इस पृथ्वी पर, ठीक है ना। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स इस वीडियो में और जान लेंगे कि आखिर सभी जीवों के लिए सूर्य ऊर्जा का परम स्रोत है। आप देख पा रहे हैं एक बहुत ही अच्छा एक कथन, एक सेंटेंस है कि सभी जीवों के लिए सूर्य जो है वो ऊर्जा का चरम स्रोत है। जैसा आप सभी ने भूगोल के ही किताबों में पढ़े थे, जो ब्रह्मांड है ना, उसमें एनर्जी का जो स्रोत है, हमारे सौर परिवार में ऊर्जा का स्रोत है कौन? सूर्य। सूर्य से हमें ऊर्जा मिलती है और इसी ऊर्जा का ट्रांसफॉर्मेशन होता है हमारे पृथ्वी पर, ठीक है ना। सूर्य की ऊर्जा से ही पौधे हैं अपना भोजन बनाते हैं और पौधों के बनाए गए भोजन में या फिर पौधे जो जिंदा रहते हैं इसी सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में वो भोजन का क्रिएट करते हैं और प्रत्यक्ष और या फिर अप्रत्यक्ष रूप से हम पौधे पर निर्भर हैं। यानी अगर पेड़ पौधे हैं तो हम हैं, अगर पेड़ पौधे नहीं रहेंगे तो हम भी नहीं होंगे। यानी सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति का अच्छी तरह से लाभ जो है वो मिल रहा है किन्हें? पौधों को। याद भी ये बात भी रखनी है। सूर्य हमारे ऊर्जा का स्रोत है, ठीक है ना। आप देखोगे जिस दिन मेघाच्छन्न परि आकाश होगा, सूर्य जो है नहीं हमें आकाश में दिखाई पड़ेगी, तो आप देखोगे हमारा जो शरीर है एनर्जी से भरपूर नहीं होगा। काफी समय ये देखा जा चुका है और आप भी इसे जरूर देखना कि जिस दिन मेघाच्छन्न रहती है उस दिन जो शरीर की जो रचनाएं हैं उसमें एनर्जी ना मिलने के कारण हमारा जो शरीर ठीक नहीं रहता है, ठीक है ना। उसी तरह पूरे विश्व में, पूरी ब्रह्मांड में, पूरे सौर परिवार में, ठीक है ना, जो सूर्य है वो ऊर्जा का चरम स्रोत है। ये बात भी आपको जान लेनी है फ्रेंड्स। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे और जान लेंगे इस वीडियो में आगे, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं प्रकाश संश्लेषण की पूरी प्रक्रिया को आपको यहाँ पर अच्छे से समझाया गया है। आप देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, जहां पर सूर्य के प्रकाश का जो स्रोत भी आपको बताया गया है, ठीक है ना। आप देख पा रहे हैं ये पौधा है और ये उसकी पत्तियां हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को ले रही है, सौर ऊर्जा को ले रही है और यहाँ पर जड़ से आप देखो खनिज और जल ले रही है, ठीक है ना। इन तीनों को लेकर वो निर्माण कर रही है इसका, और पत्तियों में उनके क्लोरोफिल होते हैं, ठीक है ना। और निर्माण कर रहे हैं किसका? स्टार्च का, और लिबरेट हो रही है ऑक्सीजन। आप देख पा रहे हैं ऑक्सीजन यहाँ पर निकल रहा है, ठीक है ना। कुछ आपको डायग्राम भी आपको अपने क्वेश्चंस के आंसर्स में भी आपको बनानी है, यह बात भी आपको जान लेनी है फ्रेंड्स, अगर प्रकाश संश्लेषण का प्रोसेस आपको पूछा गया एग्जाम्स में, ठीक है ना। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और जान लेंगे कि आखिर ये शैवाल आखिर होते क्या हैं। आप देख पा रहे हैं शैवाल एक शब्द है, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स अब हमें जान लेना है शैवाल के बारे में, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं। तो फ्रेंड्स शैवाल भी पादप के कैटेगरीज में आते हैं। इनमें काफी मात्रा में क्लोरोफिल पाई जाती है। ये अपना भोजन खुद बनाते हैं, ठीक है ना। और ये गीली वाले क्षेत्र में ज्यादा पाए जाते हैं और वहीं पर अपनी वृद्धि करते हैं। यह बात भी आपको याद रखनी है फ्रेंड्स, ठीक है ना। इसमें एक विशेषता है कि इसमें आप अलग रूप से इनकी तने, इनके पत्तियां, फल, फूल, जड़ें आप नहीं देख पाओगे। यह एक निम्न श्रेणी का एक पादप होता है। यह बात भी आपको याद रखनी है फ्रेंड्स। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और देख लेंगे आखिर विषमपोषी प्रणाली, ठीक है ना। आप देख पा रहे हैं ये विषमपोषी प्रणाली आखिर क्या होती है, ठीक है ना। जैसा मैंने आपको वीडियोस के स्टार्टिंग में ही कहा कि बहुत ऐसे जीवधारी प्राणी हैं जो अपना भोजन खुद नहीं बना पाते हैं, ये पादप पर निर्भरशील होते हैं, ठीक है ना। किसी दूसरे पादप पर ये निर्भरशील होते हैं अपने पोषण के लिए। याद रखना है आपको, उनके द्वारा बनाए गए खाद्य पदार्थों पर ये निर्भर होते हैं, उन्हें हम विषम पोषी कहते हैं। अब है इस विषम पोषी के बारे में आपने जाना और स्वपोषी के बारे में जाना। अब हमें जान लेना है कि यह जो विषम पोषी है ना, ये कई भागों में होते हैं, इनका कई वर्गीकरण है, इनके बारे में अब हमें जान लेना है। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं अपने स्क्रीन पर भी, विषम पोषी जो होती है वो कई हिस्सों में, कई भागों में संपन्न होता है, ठीक है ना। जैसा आप देख पा रहे हैं पैरासिटिक न्यूट्रिशन इंग्लिश में हम उन्हें कहते हैं और हिंदी में कहते हैं परजीवी पोषण, ठीक है ना। तो सबसे पहले आपको यह बात जान लेनी है कि जो स्वपोषी है ये सभी हरे पौधे में होते हैं या एल्गी में होते हैं। कौन? स्वपोषी पोषण। और विषमपोषी पोषण या जितने भी हरे पौधे जो नहीं होते हैं, ठीक है ना, उसमें होते हैं और फंगी में भी होते हैं। ये बात भी आपको जान लेनी है। तो ये विषमपोषी जो होते हैं इनके कई पार्ट्स हैं, कई भाग हैं, कई श्रेणियां हैं। उनमें से है परजीवी पोषण, पैरासिटिक न्यूट्रिशन, सैप्रोफाइट न्यूट्रिशन, मृत मृतजीवी पोषण और सिम्बायोटिक न्यूट्रिशन, सहजीवी पोषण और इंसेक्टिवरस न्यूट्रिशन, कीटभक्षी पोषण। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम लोग कुछ बातें जान लेते हैं विषमपोषी प्रणाली के बारे में। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, विषमपोषी प्रणाली आखिर क्या होती है। विषमपोषी प्रणाली या पोषण की वह विधि है जिसमें प्लांट्स जो होते हैं वो अपना भोजन खुद नहीं बना पाते, वो दूसरों पर निर्भर रहते हैं, दूसरे किसी आश्रयदाता पर निर्भर रहते हैं, ठीक है ना, याद रखना है। या फिर किसी दूसरे पौधों पर, किसी दूसरे एनिमल्स पर, जानवर पर निर्भर रहते हैं, या फिर किसी कार्बनिक पदार्थों पर ये निर्भर होते हैं, याद रखना है।
जैसा मैंने आपको बताया पहले, ये इनके चार क्लासिफिकेशन है, चार का वर्गीकरण है, उनमें से है परजीवी पोषण। ये परजीवी पोषण क्या होता है? यह पोषण की वह विधि है जिसमें पोषण जो होते हैं वो पौधे किसी दूसरे पदार्थ से या फिर दूसरे प्लांट से, पौधों से वो ग्रहण करते हैं। याद रखना है परजीवी पोषण, जैसा इसके नाम से पता चल रहा है, यह पोषण की वह विधि जिसमें पौधे अपना पोषण दूसरे किसी पौधे से ग्रहण करते हैं, उन्हें हम परजीवी पोषण कहते हैं। अब हमें जान लेना है इन शॉर्ट में कि आखिर ये मृतजीवी पोषण क्या है, ठीक है ना। मृतजीवी पोषण पोषण की वह विधि जिसमें पौधे अपना भोजन सड़े गले कार्बनिक पदार्थों से ये ग्रहण करते हैं, उन्हें हम कहते हैं मृतजीवी पोषण, ठीक है ना। जैसे एग्जाम्पल के रूप में आप कह सकते हैं ईस्ट, बैक्टीरिया, फंगी, ये मृतजीवी पोषण के उदाहरण है और ये मृतजीवी पोषण ही करते हैं। कौन? ईस्ट, बैक्टीरिया और फंगी, ठीक है, याद रखना है आपको बातों को, ठीक है ना फ्रेंड्स। नेक्स्ट हमें जान लेना है सहजीवी पोषण के बारे में इन शॉर्ट में, ठीक है ना। सहजीवी पोषण में होता क्या है, यह पोषण की वह विधि है जिसमें दो अलग-अलग पौधे एक दूसरे को अपना पोषण देते हैं और उन्हें पूरा करते हैं, ठीक है ना। एक दूसरे को पोषित करते हैं और अपना पोषण पूरा करते हैं, ठीक है ना। यह जो पोषण है इसे हम सहजीवी पोषण कहते हैं, याद रखना है आपको फ्रेंड्स, ठीक है ना। और नेक्स्ट हमें जान लेना है कीटभक्षी पोषण के बारे में इन शॉर्ट में फ्रेंड्स। यह पोषण की वह विधि है जिसमें कुछ प्लांट्स जो होते हैं वो किसी ऐसे कीट का भक्षण करते हैं, कीट को खाकर अपना पोषण जो है वो पोषण की प्रक्रिया को पूरा करते हैं, उनसे ये अपना पोषण ग्रहण करते हैं, इन्हें हम जो है कीटभक्षी पोषण कहते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा आपने कुछ देर पहले जाना कि परजीवी पोषण क्या होती है, पोषण की वह विधि जिसमें कोई जीव, कोई प्लांट किसी दूसरे पर निर्भर रहते हैं और वहां से अपना पोषण प्राप्त करते हैं, हम उन्हें परजीवी पोषण कहते हैं, याद रखना है आपको। अब हमें जान लेना है कि परजीवी शब्द का आखिर क्या मतलब होता है। वह जीव जो किसी दूसरे पर निर्भर रहकर अपना पोषण ग्रहण करते हैं वह परजीव कहलाते हैं, ठीक है ना फ्रेंड्स। अब हमें जान लेना है कि ये अमर बेल का जो पौधा होता है ना, वो परजीवी होता है। यह बात भी आपको जान लेनी है फ्रेंड्स, ठीक है ना। अमर बेल ऐसा एक पौधा जो दूसरे पर निर्भर रहता है, ठीक है ना, और वहीं से अपना पोषण प्राप्त करता है, याद रखना है आपको। अब हमें जान लेनी है कि आखिर कीटभक्षी पादप क्या होती है।
बहुत ऐसे पादप होते हैं, बहुत ऐसे प्लांट्स होते हैं फ्रेंड्स जो अपना भोजन खुद तो बनाते हैं और लेकिन साथ में वह विषम पोषी भी होते हैं, स्वपोषी भी होते हैं और विषम पोषी भी होते हैं। स्वपोषी इसलिए होते हैं क्योंकि कुछ भाग जो है भोजन वह खुद तैयार करते हैं, लेकिन कुछ अपना पोषक तत्व तो ये पूरा नहीं कर पाते हैं, इसीलिए इन्हें विषम पोषी पथ का अवलंबन करना पड़ता है। और विषम पोषी में ये ग्रहण करते हैं कीटभक्षी जो है उस पोषण का, ठीक है ना। कीटभक्षी पोषण में होता क्या है, ये कीटों को ग्रहण करके उनसे अपना पोषण की प्रक्रिया को पूरी तरह से पूरा करते हैं, देन इनका पोषण जो है वो पूरा हो पाता है। इन्हें हम इसीलिए कीटभक्षी पादप भी कहते हैं। कीटभक्षी पादप में साधारणतः पौधे कीटों को भक्षण करके, कीटों का भक्षण करके, कीटों को खाकर अपना पोषण पूरा करते हैं, ठीक है ना, याद रखना है। जैसे एग्जाम्पल्स के रूप में कहा जाए, ये घटपर्णी जो है पीचर पादप, इसमें घड़े जैसा एक संरचना पाई जाती है, आप देख पा रहे हैं, ठीक है ना। और यहाँ पर इसके इस जगह पर सिरे पर जो है वो इंसेक्ट्स जो है वो आके बैठती हैं, कीट पतंगे आके बैठते हैं और ये फिसल कर नीचे चले जाते हैं और देन ये ढक्कन जो है ये बंद हो जाती है, ठीक है ना। और कीड़ों को खाकर, कीड़े में उपस्थित जितने भी अवयव हैं, ठीक है ना, नाइट्रोजनस अवयव, ठीक है ना, हाइड्रोजन के अवयव, वो इन्हें ग्रहण करके अपना पोषण को पूरा करते हैं। यह बात भी आपको जान लेनी है। ये घड़े जैसा दिखने वाला, ठीक है ना, इसीलिए इनका नाम घटपर्णी पादप कहा गया है। अब देख पा रहे हैं घड़े जैसा दिखाई दे रहा है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स और जान लेंगे मृतजीवी के बारे में। आप देख पा रहे हैं मृतजीवी पोषण की वह विधि जिसमें पौधे अपना भोजन क्या करते हैं, किसी मृत वाले जगह से लेते हैं, ठीक है ना, ये बात भी आपको जान। तो फ्रेंड्स अब हम लोग जान लेंगे मृतजीवी पोषण के बारे में, ठीक है। आप देख पा रहे हैं मृतजीवी पोषण क्या होती है और क्या होता है मृतजीवी। तो फ्रेंड्स पोषण की वह विधि जिसमें पौधे अपना भोजन सड़े गले कार्बनिक पदार्थों से ग्रहण करते हैं, उन पर ये निर्भर होते हैं, वो पोषण की विधि मृतजीवी पोषण कहलाती है। याद रखना है, इस प्रकार की पोषण प्रणाली को जिसमें जीव जो है किसी मृत, मरे हुए, विघटित, ठीक है ना, वो जैविक पदार्थों से अपना पोषण जो है वो ग्रहण करते हैं। याद रखना है, सड़े अंडे, सड़ी सब्जियां, ठीक है ना, आप देखोगे उन पर कवक जैसे बहुत ऐसे पादप जो है वो उत्पन्न हो चुके हैं। सड़े गले, ठीक है ना, पचे हुए पदार्थों में ऐसे पदार्थों की उत्पत्ति होती है। हम उन्हें मृतजीवी कहते हैं। याद रखना है, मृतजीवी पोषण को अपनाने वाले जो पादप होते हैं उन्हें हम मृतजीवी कहते हैं। मृतजीवी, सड़े गले कार्बनिक पदार्थों यानी मृत पदार्थों पर अपना जीवन जो है वो यापन करते हैं, उनसे अपना पोषण ग्रहण करते हैं। ठीक है, याद रखना है आपको। उनमें से एक उदाहरण आप देख पाओगे कवक, कवक या फंजाई का। यह भी मृतजीवी पोषण का एक उदाहरण है, जहां पर ये सड़े गले कार्बनिक पदार्थ, सड़े बटर, ठीक है ना, सड़ी सब्जियां, सड़े तरकारी, सड़े हुए आलू, किसी भी कार्बनिक पदार्थों पर सड़े हुए उन पर ये पनपते हैं, पैदा होते हैं और वहीं से अपना पोषण ये लेते हैं। ये बात भी आपको जान लेनी है फ्रेंड्स। नेक्स्ट हमें जान लेना है कि आखिर सहजीवी संबंध क्या होती है, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, सहजीवी संबंध इस तरह के पोषण या पोषण की वह विधि है जिसमें दो अलग-अलग किस्म के जीवधारी एक दूसरे पर आश्रित रहते हैं और एक दूसरे का पोषण करते हैं। ठीक है ना, ऐसे पोषण को हम लोग सहजीवी संबंधित पोषण कहते हैं। याद रखना है आपको, यहाँ पर दो अलग-अलग किस्म के जीवधारी एक दूसरे पर डिपेंडेंट रहते हैं, यानी निर्भर रहते हैं और एक दूसरे का पोषण करते हैं। उनका न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट, उनका पोषण में जरूरी सामग्री को वो तैयार कराते हैं, मौजूद कराते हैं। जैसे एग्जाम्पल के रूप में देखा जाए, लाइकेन, आप सभी को पता है लाइकेन में एक शैवाल रहते हैं और कवक रहते हैं। शैवाल, जैसे आपने कुछ देर पहले पढ़ा, शैवाल में तो काफी क्लोरोफिल होती है, ठीक है ना, लेकिन शैवाल के अलावा कवक के पास क्लोरोफिल मौजूद नहीं होता है। तो शैवाल उन्हें अपने क्लोरोफिल की सहायता से खाद्य पदार्थ की सामग्री को कवक तक मौजूद कराता है। वही कवक दूसरी तरफ शैवाल को जल की आपूर्ति करता है और साथ में रहने के लिए भी जगह देता है, ठीक है ना, और पोषक तत्व को अलग रूप से प्रदान करता है। किसे? शैवाल को। कौन करता है? कवक। याद रखना है, कवक भी उसे उसी तरह से शैवाल से लाभान्वित होता है और उसी तरह से आप कह सकते हैं शैवाल लाभान्वित होता है और कवक भी एक दूसरे से लाभान्वित होते रहते हैं। याद रखना है आपको, ठीक है ना। इसी प्रकार के इस सहजीवी संबंध का अगर आप दूसरा उदाहरण आप देखोगे तो दाल जातीय पौधे हैं ना, उनमें क्या होती है, उनकी जड़ों पर एक राइजोबियम नाम का एक बैक्टीरिया पाया जाता है, ठीक है ना। ये क्या करते हैं, राइजोबियम से, राइजोबियम बैक्टीरिया से ये वायुमंडल में स्थित नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करके क्या करते हैं, नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं। और उस नाइट्रोजन को कौन ग्रहण करता है, वह दाल जातीय पौधे। दाल जातीय पौधों को बहुत समय ऐसे होते हैं उसके जड़ों में जो राइजोबियम पाई जाती है वो नाइट्रोजन वहां से लेता है, ठीक है ना। और then वो जो दाल जातीय पौधे हैं वह उन्हें क्या कर देते हैं, वह उन्हें बदले में कार्बोहाइड्रेट प्रोवाइड करते हैं, ठीक है ना, उस बैक्टीरिया को एनर्जी के लिए, याद रखना है। और इस तरह से देखा जाता है कि एक दूसरे से वो लाभान्वित होते रहते हैं। इस प्रकार के संबंध को सहजीवी संबंधित पोषण भी कहते हैं, याद रखना है, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अब हम लोग इस वीडियो में आगे बढ़ेंगे और जान लेंगे इस चैप्टर से जुड़े क्वेश्चंस और आंसर्स के बारे में। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं आखिर प्रश्न नंबर वन में हमसे क्या पूछे गए हैं। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं कि प्रश्न नंबर वन, जीवों को खाद्य की आवश्यकता क्यों होती है। यह है प्रश्न नंबर वन में पूछा गया है हमसे कि जो जीव हैं उन्हें खाद्य की आवश्यकता क्यों होती है। जैसा मैंने आपको फ्रेंड्स वीडियोस में भी बताया कि जीवों को खाद्य की आवश्यकता इसीलिए होती है, भोजन की आवश्यकता इसीलिए होती है ताकि उन्हें वृद्धि करना होता है, ठीक है ना, उनका डेवलपमेंट होना होता है, उनके शरीर के विकास के लिए, ठीक है ना, भोजन को जो जीवधारी हैं वो ग्रहण करते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं कि आखिर इस क्वेश्चंस का आंसर हमें किस तरह से देना है। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, सभी जीवों को अपने शरीर के विकास और रख रखाव के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। जैसा मैंने आपको वीडियोस में भी बताया फ्रेंड्स कि जो सभी जो जीव है, जितने भी सारे जीवधारी हैं, उनको अपने शरीर के विकास और रख रखाव के लिए, मेंटेनेंस के लिए एनर्जी की, ऊर्जा की आवश्यकता होती है। ये ऊर्जा हमें कहां से मिलती है? ये ऊर्जा हमें भोजन से प्राप्त होती है, हमें भोजन से मिलती है, ठीक है ना। इसलिए हम भोजन को ग्रहण करते हैं, या फिर आप कह सकते हो कि हम लोग खाद्य को ग्रहण करते हैं, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं कि आखिर प्रश्न नंबर टू में हमसे क्या पूछे गए हैं। प्रश्न नंबर टू आप देख पा रहे हैं, मृत परजीवी एवं मृतजीवी में अंतर स्पष्ट कीजिए। जो परजीवी होते हैं वो क्या होते हैं, क्या होते हैं मृतजीवी, इन दोनों में क्या अंतर होता है, क्या आप इनके अंतर को स्पष्ट कर पाओगे? यह है आपका सवाल, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो चलिए देख ले रहे हैं कि इस क्वेश्चंस का आंसर्स हमें किस तरह से देनी है। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, सबसे पहले आपको लिखना है उत्तर में परजीवी एवं मृत जीवी में अंतर, ये एक हेडिंग्स देनी है आपको सबसे पहले। देन आपको जो है वो कॉलम्स बनाने हैं। आप देख पा रहे हैं दो कॉलम्स जो है मैंने बनाया है, परजीवी के लिए एक और एक है मृत जीवी के लिए। तो परजीवी हम किन्हें कहेंगे, पहले हम इसे समझते हैं, ठीक है ना। जो जीव जो जीव अपना पोषण परपोषी पादप से प्राप्त करते हैं उन्हें हम परजीवी कहलाते हैं। याद रखना है आपको फ्रेंड्स कि जो भी जीवधारी है, जो भी अपना पोषण, जो भी अपना भोजन, अपना विकास के लिए किसी और दूसरे पर आश्रित रहते हैं, याद रखना है आपको, उन्हें हम परजीवी कहते हैं। परजीवी, ठीक है ना, यानी दूसरों पर जीवन जो है वो निर्भरशील है उनके, ठीक है ना। जैसे नंबर टू में आप लिखोगे, उदाहरण दोगे, ठीक है ना, आप उदाहरण में लिखोगे जैसे अमरबेल। तो पहले आप में लिखोगे कि आखिर परजीवी हम किन्हें कहते हैं और दूसरे पॉइंट्स देकर आप लिखोगे कि उसके उदाहरण आखिर क्या है। आप उदाहरण में लिखोगे अमरबेल और वहीं दाहिनी ओर, ठीक है ना, राइट हैंड साइड्स में आपको मृत जीवी के कैटेगरीज में घर में आपको लिखना है कि जो जीव अपना पोषण मृत एवं अपघटित जैव पदार्थों से प्राप्त करते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, मृत जीवी कहते हैं। जैसा मैंने आपको वीडियोस में भी बताया फ्रेंड्स कि जो भी जीवधारी अपना भोजन, ठीक है ना, जो भी जीवधारी अपने पोषण के लिए सड़े गले कार्बनिक पदार्थों पर निर्भरशील होते हैं, उनसे वो प्राप्त करते हैं, उन्हें हम मृतजीवी कहते हैं या फिर वो मृतजीवी कहलाते हैं, ठीक है ना। उसी तरह जिस तरह नंबर परजीवी के नंबर टू में आपने उदाहरण दिया था, ठीक है, एकदम उसी तरह से आप मृतजीवी के कैटेगरीज में भी नंबर टू में आप उदाहरण दोगे, जैसे कवक, ठीक है ना, मृतजीवी का एग्जाम्पल जो है वो है कवक, ठीक है ना फ्रेंड्स। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे और देख लेंगे कि आखिर प्रश्न नंबर थ्री में हमसे क्या पूछे गए हैं। आप देख पा रहे हैं प्रश्न नंबर थ्री, ठीक है ना। आप पत्ती में मंड दैट मींस स्टार्च की उपस्थिति का परीक्षण कैसे करेंगे, यह है आपका सवाल फ्रेंड्स। और इस सवाल के उत्तर को आपको कई विधियों जो है ना, विधि को आपको लिखना है, आपको एक एक्सपेरिमेंट करनी है। और इसके बारे में आपने लास्ट के क्लासेस में भी पढ़े थे कि आखिर किसी भी पत्ती में, किसी भी लीफ में आखिर स्टार्च की उपस्थिति को हम कैसे दर्शाएंगे, कैसे हम लोगों को दिखा पाएंगे कि इस पत्ती में स्टार्च की मात्रा प्रेजेंस है, उपस्थित है, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं कि इस क्वेश्चन का आंसर हमें किस तरह से देनी है। तो फ्रेंड्स आपको सबसे पहले आपको लिखना है, आप देख पा रहे हैं विभेदित पत्तियों के साथ एक पौधा लें। आप देख पा रहे हैं विभेदित, जो अलग-अलग है, जो डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है ना, ऐसे पत्तियों को लेना है जो विभेदित है, अलग-अलग हो, जिसको आप स्पष्ट रूप से पत्ती कह सकते हो, संयुक्त पत्ती नहीं, ठीक है ना। एकल पत्ती जो होती है, जो अकेले एक पत्ती होता है, जैसे कोई भी आप पत्ती ले लो, जैसे जो भी गुड़हल के जो पौधे होते हैं होते हैं ना, उसमें भी पत्तियां होती हैं, अलग-अलग होती हैं। आम के पौधों में, आम के पेड़ पर पत्तियां अलग होती हैं, समझना है आपको बातों को। तो विभेदित जो पत्तियां होती हैं उनका एक आपको पौधा लेना है, ठीक है ना फ्रेंड्स। देन उदाहरण के लिए मनी प्लांट या फिर क्रोटन। तो उदाहरण के लिए आपको कहा गया है कि मनी प्लांट आप ले सकते हो, उसमें भी विभेदित पत्तियां ही होती हैं, या फिर क्रोटन का एक पत्तियां भी आप ले सकते हो। नेक्स्ट हमें क्या करना है, पौधों को, पौधे को तीन दिनों के लिए, याद रखना है आपको, पौधों को क्या करना है, तीन दिनों के लिए एक अंधेरे कमरे में रखें ताकि सभी स्टार्च का उपयोग हो जाए। आप सभी को पता होना चाहिए फ्रेंड्स, प्रकाश संश्लेषण की उपस्थिति में पौधे जो है वो अपना भोजन का निर्माण करते हैं, ठीक है ना, जिसके फलस्वरूप स्टार्च का वो क्रिएट करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं। और ये स्टार्च, ये ये एक भोज्य पदार्थ है पौधों के लिए और उनसे ही वो अपना पोषण जो है वो करते हैं, याद रखना है आपको। तो ये स्टार्च का उपयोग पेड़ पौधे कर लेते हैं, समझना है आपको बातों को। इसीलिए आपको पौधों को लेना है, तीन दिनों तक एक अंधेरे कमरे में रखना है। क्यों रखना है? ताकि प्रकाश की संश्लेषण ना हो सके, वो खाना नहीं बना पाए, वो अंधेरों में रखना है, ठीक है ना। और ताकि जो संपूर्ण जो स्टार्च जो है किसी पत्तियों में वो अवशोषित हो जाए, ठीक है ना। नंबर थ्री में आप लिखोगे, अब एक पत्ती के कुछ भागों को काली पट्टी पेपर से ढक दें, ठीक है ना। अब एक पत्ती को कुछ भाग, एक पत्ती का कुछ पोर्शन जो है वो एक, एक ब्लैक पट्टी से आपको पेपर से ढक देना है और पौधों, पौधे को लगभग छह घंटे तक धूप में रख दें। इसका करने का मतलब यह है कि धूप में रख देने के बावजूद भी उस पोर्शंस में प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया है वो नहीं हो पाएगी, ठीक है ना। समझना है आपको बातों को। और जिस पार्ट पर काली पट्टी रखी हुई है उस पार्ट में तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होगी, और जो पार्ट बिल्कुल खुला हुआ है उस भाग में होगी, ठीक है ना। समझना है आपको बातों को। पौधे से पत्ती को अलग करें। अब पौधे से पत्ती को अलग करना है, इस इसमें खुले क्षेत्र को चिन्हित करें, जो खुला हुआ पोर्शन है चिन्हित कर लेना है आपका। उन्हें कागज की एक शीट पर इसका आकार बना लें, कागज की एक शीट पर उसका आकार भी बना लेना है। समझना है आपको बातों को फ्रेंड्स धीरे धीरे। नेक्स्ट आपको क्या करना है, कुछ मिनट के लिए पत्ती को उबलते पानी में डुबोएं, ठीक है ना। कुछ मिनट्स के लिए आपको उबलते हुए पानी में पत्ती को डुबो देना है। ये पूरा प्रोसेस है, ठीक है ना। देन क्या करना है, इसके बाद इसे अल्कोहल में बीकर में डुबो दें। इसी तरह से जो भी उसमें अवयव हैं, कंपोनेंट्स हैं, उसे आप निकाल दे रहे हो, इसका मतलब, ठीक है ना। जो भी पत्तियों में कंपोनेंट्स होती हैं वो सभी आप उसे निकाल दे रहे हो और निकालने के बाद एक टाइम ऐसा आएगा कि आप उसमें स्टार्च की मात्रा को इजीली रिकॉग्नाइज कर पाओगे, ठीक है ना। इसीलिए सबसे पहले आपको उबलते हुए पानी में उसे डुबो देना है और इसके बाद इसे अल्कोहल के बीकर में भी देन डुबो देना है। ये नंबर इसी तरह से आगे बढ़ते रहनी है। और देन क्या करना है, उपरोक्त बीकर को ध्यान से पानी के बर्तन में डालकर तब तक गर्म करें जब तक अल्कोहल उबलने ना लगे। ध्यान देना है बीकर को पानी के बर्तन में डालकर, ठीक है ना। उसके बाद उसे गर्म करना है, ठीक है ना, और तब तक गर्म करना, करते रहना है जब तक अल्कोहल उबलने नहीं लगती है। अब पत्ती को आयोडीन के घोल में कुछ मिनट के लिए डुबोना है। ये टोटल प्रोसेस है फ्रेंड्स, और इस प्रोसेस के बारे में आपने लास्ट के चैप्टर्स में भी पढ़े थे, आपको याद होनी चाहिए फ्रेंड्स, ठीक है ना। इसके बाद क्या करनी है, अल्कोहल के उबलने के बाद कि वह पत्ती को आयोडीन के घोल में आपको कुछ मिनट के लिए डुबो देना है, ठीक है ना। पत्ती को बाहर निकालना है देन और आयोडीन के घोल से धो देना है, ठीक है ना। आप देख पा रहे हैं उत्तर में भी। देन क्या करनी है आपको, आप देखते हैं कि पत्तियों के विभिन्न क्षेत्रों में स्टार्च की उपस्थिति दिखाई देने लगती है। तो फ्रेंड्स, स्टार्च की उपस्थिति किसी भी पेड़ पौधों के लिए काफी आवश्यक है, क्योंकि इन्हीं से उनका पोषण जो है वो कंप्लीट हो पाता है। समझ रहे हैं आपको बातों को। और इसी स्टार्च को हम किस, कैसे हम दूसरों को दिखाएं, कैसे हम बताएं कि स्टार्च जो होती है वो पत्तियों में प्रेजेंस होती है, इसीलिए आपको ये प्रोसेस जो है पूरी अच्छी तरह से समझ समझ कर लिखना है आपके अपने उत्तर के शीट्स में, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और देख ले रहे हैं कि आखिर प्रश्न नंबर फोर में हमसे क्या पूछे गए हैं। आप देख पा रहे हैं प्रश्न नंबर फोर, हरे पादप पादपों में खाद्य संश्लेषण का प्रक्रम के का संक्षिप्त विवरण दीजिए। जो खाद्य संश्लेषण का जो प्रक्रम होता है, जो प्रोसेस होती है, उसे आपको संक्षिप्त वे में आपको बतानी है फ्रेंड्स, ठीक है ना। आप सभी को पता है फ्रेंड्स कि पौधे जो हैं वो अपना भोजन किस तरह से तैयार करते हैं, यानी प्रकाश संश्लेषण के बारे में आपको आपको बातें जो है बारीकी से लिखना है, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं कि इस क्वेश्चंस का आंसर हमें किस तरह से देनी है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप लिखोगे पौधों में भोजन का संश्लेषण पत्तियों में होता है, ठीक है ना, इसीलिए पत्तियां पौधों की खाद्य फैक्ट्रियां हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको इस लाइंस को लिखनी है कि पौधों में भोजन का जो संश्लेषण होता है, संश्लेषण भोजन का, भोजन को तैयार करने की विधियां पत्तियों में ही होती है, ठीक है ना। इसीलिए पत्तियां क्या होती हैं, पौधों की खाद्य फैक्ट्रियां कहलाती हैं, ठीक है ना। सभी कच्चे माल, अब है कि खाना बनाने के लिए जिस तरह हमें कच्चे माल की आवश्यकता पड़ती है, अब वो कच्चा माल पौधों के लिए क्या होंगे, जल, कार्बन डाइऑक्साइड और सूर्य के प्रकाश को पत्तियों तक पहुंचना चाहिए। यह बात भी आपको याद होनी चाहिए। फैक्ट्री है वो रसोई घर है, ठीक है, और वहां तक आपको रॉ मटेरियल्स को ले जाना है। तो पानी और खनिजों को जड़ों द्वारा पत्तियों में ले जाया जाता है। आप सभी जानते हैं जो पानी होते हैं ना और जो खनिज जो लवण होते हैं वो जड़ द्वारा पौधे अवशोषित करते हैं। अवशोषित करने के पश्चात वो पत्तियों तक चली जाती हैं कुछ ऊतकों की सहायता से। समझना है आपको बातों को। इस ऊतक के बारे में आप आने वाले चैप्टर्स में आप पढ़ोगे, ठीक है ना, ये बात भी आपको जान लेनी है। तो पानी और खनिजों को जड़ों द्वारा पत्तियों में ले जाया जाता है। पत्तियों में एक हरा वर्णक होता है, हरा पिगमेंट होता है, ग्रीन पिगमेंट होता है, जिसे हम क्लोरोफिल कहते हैं। और इसी क्लोरोफिल के कारण, हरे वर्णक के कारण ही पत्तियों का रंग हरा होता है। समझना है आपको बातों को फ्रेंड्स। जो पत्तियों को सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में, सूर्य के प्रकाश की ऊर्जा को अवशोषित करने में यह क्लोरोफिल काफी मदद करती है। तो क्लोरोफिल जब भी पत्तियों में होती है तो पेड़ पौधे हरे रंग के दिखाई देते हैं, ठीक है ना। अपने वीडियोस में भी जाना। और क्लोरोफिल जो होती है वो सूर्य के प्रकाश को एब्जॉर्ब करती है, अवशोषित करती है, ठीक है ना। इस ऊर्जा का उपयोग कार्बन डाइऑक्साइड और पानी की उपस्थिति में भोजन तैयार करने के लिए किया जाता है, ठीक है। समझना है आपको बातों को। किस ऊर्जा की यहाँ बात की जा रही है, सौर ऊर्जा की। यहाँ पर सौर ऊर्जा, सूर्य की ऊर्जा, ठीक है ना, वो ट्रांसफर हो जा रही है एक अनदर ऊर्जा में। समझना है आपको बातों को। और इस तरह से सूर्य के प्रकाश, ठीक है ना, कार्बन डाइऑक्साइड्स, देन पानी की सहायता से पत्तियां जो हो रही हैं वो भोजन का निर्माण कर रही हैं। तो यही उनके खाद्य के संश्लेषण का प्रक्रम है, ठीक है। ये इसका संक्षिप्त विवरण है। इन शॉर्ट में ये बातें हैं जो आपको इस क्वेश्चंस के आंसर्स में आपको लिखनी है फ्रेंड्स, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देख ले रहे हैं कि प्रश्न नंबर फाइव में हमसे क्या पूछे गए हैं। आप देख पा रहे हैं प्रश्न नंबर फाइव, किसी प्रवाह चित्र की सहायता से दर्शाइए कि पादप भोजन के मूलभूत स्रोत हैं। जो पेड़ पौधे होते हैं वो भोजन के मेन सोर्स हैं, ये आपको बताना है। एक प्रवाह चित्र को दिखाना है, एक फ्लो को दिखाना है, एक श्रृंखला को बतानी है, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो चलिए देख ले रहे हैं कि इस क्वेश्चंस के आंसर्स हमें किस तरह से लिखना है। आप देख पा रहे हैं सभी जीव सीधे या परोक्ष रूप से पौधों पर निर्भर करते हैं। जैसा आप सभी को पता है फ्रेंड्स कि जितने भी सारे जीव होते हैं ना, वो डायरेक्ट, ठीक है ना, प्रत्यक्ष रूप से या फिर इनडायरेक्ट या फिर अप्रत्यक्ष रूप से पौधों पर ही निर्भर होते हैं। उदाहरण के लिए अगर कहें तो पौधे खाने वाले जानवर सीधे पौधों पर निर्भर होते हैं और मांसाहारी इन पौधों खाने वाले जीवों पर निर्भर रहते हैं। यानी ऐसे जीव, ऐसे प्राणी जो पौधों को खाते हैं वो तो डायरेक्ट पौधों को ही खा रहे हैं, तो वो क्या है, वो प्रत्यक्ष रूप से, ठीक है ना, वो प्रत्यक्ष रूप से, वो डायरेक्ट रूप से पौधों पर, प्लांटों पर निर्भर हैं। और जो मांस खाते हैं, मांस खाने वाले जो जीवधारी हैं वो क्या करते हैं, किसी दूसरे प्राणी का मांस खाते हैं, इसलिए हम मांसाहारी कहते हैं, ठीक है ना। और जब भी ये किसी दूसरे प्राणी का मांस खा रहे हैं तो वह प्राणी निश्चित रूप से पौधों को खा रहा होगा, ठीक है ना। जैसे चीता है, बाघ है, ठीक है ना, आप शेर है, ये हिरण का शिकार करते हैं और हिरण जो है आप सभी को पता है कि वो पत्तियां, घास, फल, फूल ही खाते हैं, आप सभी को पता होनी चाहिए। तो, तो फ्रेंड्स इस तरह से आप कह सकते हो कि पौधों पर जो होते हैं वो मांसाहारी या फिर शाकाहारी, यानी पौधों पर प्रत्यक्ष रूप से सभी जीवधारी निर्भरशील हैं, चाहे वो शाकाहारी हो, चाहे वो मांसाहारी हो या फिर सर्वाहारी हो, ठीक है ना। तो इस प्रकार ये जीव अप्रत्यक्ष रूप से पौधों पर ही निर्भर करते हैं। निम्नलिखित प्रवाह चित्रों को पौधों की निर्भरता के कुछ उदाहरण दिखाते हैं। आपको एक प्रवाह चित्र भी ड्राइंग करनी है फ्रेंड्स, आपको इस क्वेश्चंस के आंसर्स के लिए। आप देख पा रहे हैं प्रवाह का जो चित्र है ना फ्रेंड्स, वो कैसा बन पाएगा, आप देखो और समझने की कोशिश करो फ्रेंड्स। आप देख पा रहे हैं कि ये जो पौधे हैं ना फ्रेंड्स, ये प्लांट्स है ना, आप देख पा रहे हो, इन्हें क्या कर रहे हैं कि ये प्लांट्स को ये हरिण खा रहा है, जैसा मैंने आपको कुछ देर पहले बताया, और फिर ये हरिण को खा रहे हैं ये शेर, ठीक है ना। इन छोटे-छोटे प्लांट्स को, पौधों को ये खा रहे हैं छोटे-छोटे इंसेक्ट्स, ठीक है ना। Then उसे खा रहे हैं ये मेढक इंसेक्ट्स को, और मेढक को खा रहे हैं ये, ये सर्प, सांप, और इन्हें ईगल या बाज खा रहा है। अब है बिच्छू विभिन्न तरह के खा रहे हैं, आप देख पा रहे हैं पौधों को, then वो कुछ कीट पतंगों को भी खा रहे हैं, ठीक है ना। Then वो उन्हें कौन खा रहा है, वह आप देख पा रहे हो फिश, फिश को बकुला जो है वो खा रहा है। एक दूसरे पर ये निर्भरशील हैं। कहीं ना कहीं रूप से देखा जाए तो ये जिस भी प्राणी का भक्षण कर रहे हैं वो प्रत्यक्ष या फिर अप्रत्यक्ष रूप से किसी पादप पर ही निर्भरशील होते हैं। इसीलिए पादप जो होते हैं वो मूल प्रवाह होते हैं खाद्य के खाद्य ऊर्जा के प्रवाह का। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि खाद्य ऊर्जा का जो प्रवाह है वह पादप से ही शुरू होता है, ठीक है ना, जिसमें सूर्य के प्रकाश का, सूर्य के एनर्जी का, ऊर्जा का इसमें ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, वो बदल जा रहे हैं किसी अन्य अन्य रूप में, ठीक है ना। आपको ये बातें समझ लेनी है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अब हम लोग इस वीडियोस में आगे बढ़ेंगे और जान लेंगे प्रश्न नंबर सिक्स में आखिर हमसे क्या पूछे गए हैं। तो फ्रेंड्स अब देख पा रहे हैं रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, ये प्रश्न नंबर सिक्स में पूछा गया है। कुछ आपको कथन्स दिए गए हैं, कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, वो ब्लैंक हैं, वो रिक्त हैं, उन्हें आपको पूरा करना है, ठीक है ना फ्रेंड्स। चलिए देख ले रहे हैं कि प्रश्न नंबर कौ में हमसे क्या पूछे गए हैं। क्योंकि हरे पादप अपना खाद्य स्वयं बनाते हैं इसलिए उन्हें डैश कहते हैं। आप सभी जानते हैं कि हरे पेड़ पौधे, हरे पादप जो है अपना भोजन खुद बनाते हैं, इसलिए हम उन्हें क्या कहते हैं। तो फ्रेंड्स जैसा मैंने आपको वीडियोस में भी बताया, हरे पेड़ पौधे जो अपना भोजन खुद बनाते हैं उन्हें हम स्वपोषी कहते हैं। स्वपोषण, स्व मतलब खुद, पोषण मतलब खुद को पोषण देने वाले या फिर खुद भोजन बनाने वाले, खुद को नरिशमेंट करने वाले, ठीक है ना, उन्हें हम लोग कह रहे हैं स्वपोषी, ठीक है, याद रखना है। तो स्वपोषी के उदाहरण है पेड़ पौधे, आपको याद रखनी है फ्रेंड्स। पादपों द्वारा संश्लेषित खाद्य का भंडारण डैश के रूप में किया जाता है। आप सभी को पता है फ्रेंड्स, मैंने कुछ देर पहले ही बताया कि प्रकाश संश्लेषण में जो पौधे होते हैं वो अपना भोजन का निर्माण करते हैं और क्या क्रिएट करते हैं, करते हैं स्टार्च, ठीक है ना, याद रखना है। पादपों द्वारा संश्लेषित खाद्य का भंडारण जमा करते हैं, स्टोर करते हैं वो स्टार्च के रूप में, ठीक है ना, और इसी स्टार्च को वो फिर डिफरेंट बॉडी ऑर्गन्स में, डिफरेंट शरीर के पार्ट्स में वो अवशोषित कर लिए जाते हैं। समझना आपको बातों को। तो पादप जो होते हैं वो खाद्य संश्लेषित, खाद्य को संश्लेषित करते हैं, खाद्य को क्रिएट करते हैं, उनका भंडारण करते हैं, उनका स्टोरेज करते हैं। किस फॉर्म्स में, किस रूप में, स्टार्च के रूप में, कार्बोहाइड्रेट के रूप में। समझना है आपको बातों को फ्रेंड्स, ठीक है ना। नेक्स्ट हमें आगे बढ़ना है, देख लेना है कि प्रश्न नंबर गौ में हमसे क्या पूछे गए हैं। प्रकाश संश्लेषण के प्रक्रम में जिस वर्णक द्वारा सौर ऊर्जा संग्रहित की जाती है उसे डैश कहते हैं। तो फ्रेंड्स जैसा मैंने आपको वीडियोस में भी बताया, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में जिस पिगमेंट, जिस वर्णक का यूज होता है पत्तियों द्वारा, उसे हम कहते हैं क्लोरोफिल। क्लोरोफिल हरे वर्णक, हरा पिगमेंट होता है जिसमें सूर्य के प्रकाश का अवशोषण होता है। तो प्रकाश संश्लेषण के प्रक्रम में जिस वर्णक द्वारा सौर ऊर्जा का संग्रहित शोषण अवशोषण होता है उसे हम क्लोरोफिल कहते हैं। क्लोरोफिल जो है वो हरे वर्णक होते हैं। ये साधारणतः पेड़ की पत्तियों में पाए जाते हैं। ये समझना है आपको बातों को और ये लिखनी है, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो आप उसे लिखोगे क्लोरोफिल कहते हैं। नेक्स्ट हमें आगे बढ़ना है और देख लेना है कि नेक्स्ट सवाल में हमसे क्या पूछे गए हैं, प्रकाश संश्लेषण में पादप वायुमंडल से डैश लेते हैं, ठीक है, और डैश का उत्पादन करते हैं। आप सभी को पता है प्रकाश संश्लेषण ही वह माध्यम है जिस माध्यम के द्वारा पादप अपना भोजन का क्रिएशंस करते हैं, उससे उसका निर्माण करते हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा ही। तो जिसके कारण से जो रॉ मटेरियल्स होता है, रॉ मटेरियल्स में कौन से उन्हें अवयव चाहिए, उन्हें चाहिए, मैंने कहा आपको, वो वायुमंडल से CO2 carbon dioxide को लेते हैं और जड़ से वो जल लेते हैं, ठीक है ना, आप सभी को पता होनी चाहिए। और पत्तियों पर उनके सूर्य के प्रकाश आ गिरते हैं। तो ये तीन कुछ मटेरियल्स हैं जिनको, जिनकी सहायता से ये अपना भोजन का निर्माण करते हैं। तो प्रकाश संश्लेषण में पादप वायुमंडल से क्या लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, और क्या क्रिएट करते हैं वातावरण में, मुक्त करते हैं ऑक्सीजन को, लिबरेट या फिर मुक्त करते हैं, और उसी ऑक्सीजन को हम लेते हैं और हम जो है वो जिंदा है, जीवित हैं। इसीलिए कहा जाता है कि अगर हमें जिंदा रहना है तो पेड़ पौधों को हमें जो है वो लगाना चाहिए, वृक्षारोपण करनी चाहिए, ताकि वो हमें ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन दे पाए। इसे आपको समझनी है फ्रेंड्स। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं और देख ले रहे हैं कि प्रश्न नंबर सेवन में हमसे क्या पूछे गए हैं। आप देख पा रहे हैं प्रश्न नंबर सेवन, निम्न कथनों से संबद्ध परिभाषिक शब्द बताइए। कुछ शब्द आपको बताए, बताने हैं, कुछ आपको कथन दिए गए हैं। जैसे नंबर कौ में दिए हैं, दिए गए हैं पीत दुर्बल तने वाला परजीवी पादप। ध्यान देना है आपको, पीत यानी पीले रंग का, दुर्बल पतला तने वाला परजीवी, दूसरों पर डिपेंड होने वाला पादप पौधा है कौन? वह है अमरबेल। आप सभी को पता है अमरबेल एक परजीवी पादप है, दूसरों पर डिपेंड रहते हैं और अपना पोषण करते हैं। तो पीत रंग का, ये हरे रंग का होता है, दुर्बल होता है, कमजोर होता है, परजीवी पादप है ये अमरबेल। ठीक है ना फ्रेंड्स। नेक्स्ट आपसे पूछा गया है कि एक पादप जिसमें स्वपोषण एवं विषण, विषम पोषण दोनों ही प्रणाली पाई जाती है, स्वपोषण भी करते हैं और विषम पोषण भी करते हैं, वो कौन होता है? तो एक पादप है, आप सभी को पता है, मैंने वीडियोस में भी बताई, वह है घटपर्णी यानी पीचर प्लांट। पीचर प्लांट जो है वो अपना स्वपोषण भी करते हैं और विषम पोषण भी करते हैं। स्वपोषण कहने का तात्पर्य वो अपना भोजन खुद बनाते हैं, ठीक है ना, जिस तरह जो जनरली सभी पौधे बनाते हैं। और विषम पोषण कहने से तात्पर्य यह है कि वह कीट का भी भक्षण करते हैं, वह विषम पोषण पर भी निर्भरशील है और स्वपोषण पर भी निर्भरशील है। समझना है आपको बातों को, खुद बनाते हैं और दूसरों पर भी डिपेंड होते हैं, दूसरों पर भी निर्भर होते हैं। तो ऐसे पादप जो है वो है घटपर्णी पीचर पादप, पीचर प्लांट इंग्लिश में कहते हैं। नेक्स्ट हमें आगे बढ़ना है फ्रेंड्स और देख लेना है कि अगले सवाल में हमें हमसे क्या पूछा गया है।
आप देख पा रहे हो नंबर गौ, वे रंध्र जिनके द्वारा पत्तियों में गैसों का आदान प्रदान विनिमय होता है। वे रंध्र, ठीक है ना, वो छोटे छोटे छेद जिनके द्वारा पत्तियों में जो गैसों का ट्रांसमिशन, गैसों का आदान प्रदान होता है, वो क्या कहलाते हैं। तो फ्रेंड्स उन्हें हम इंग्लिश में स्टोमेटा कहते हैं और हिंदी में हम उन्हें रंध्र कहते हैं। याद रखना है आपको, रंध्र, ठीक है ना। रंध्र के द्वारा ही जो पेड़ पौधे हैं उनमें गैसों का आदान प्रदान होता है। नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे और देख लेंगे प्रश्न नंबर एट में हमसे क्या पूछे गए। आप देख पा रहे हैं प्रश्न नंबर एट, सही उत्तर पर सही का चिन्ह लगाना है आपको, इस तरह से राइट का चिन्ह लगाना है। अमरबेल किसी, अमरबेल उदाहरण है, ठीक है ना। अब किसका उदाहरण है वो आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं, ठीक है ना। वो ऑप्शन देखकर आपको, आपको पता करना है, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है। नंबर वन है स्वपोषी का, नंबर टू है परजीवी का, नंबर थ्री है मृत जीवी का और नंबर फोर है परपोषी का। तो अमरबेल किसका उदाहरण है आप सभी को पता होनी चाहिए फ्रेंड्स। अमरबेल एक ऐसा पादप है जो परजीवी का उदाहरण है, ठीक है ना। आपको ऐसे लिखना है, परजीवी का ये उदाहरण है कौन, अमरबेल। नेक्स्ट हमें देखना है कि नंबर ख में हमसे क्या पूछे गए हैं, कीटों को पकड़कर अपना आहार बनाने वाले पादप का नाम है। जो कीटों को पकड़ते हैं उन्हें अपना आहार बनाते हैं, वे कौन से पादप हैं? नंबर वन अमरबेल, नंबर टू गुड़हल, नंबर थ्री घटपर्णी पीचर पादप, नंबर फोर गुलाब। ये कौन से हैं आपको बताने हैं। तो फ्रेंड्स जैसा आपको कुछ देर पहले भी मैंने बताया कि पीचर प्लांट्स घटपर्णी ये स्वपोषी भी करते हैं और विषमपोषी भी करते हैं। तो इसमें से कीटों को ये पकड़कर भी उनसे अपना पोषण जो है वो कंप्लीट करते हैं, पूरी प्रक्रिया को करते हैं अपने पोषण का। वह है पीचर प्लांट, पीचर पादप, घटपर्णी, ठीक है, याद रखना है। आप देख पा रहे हैं ऑप्शन में भी दिया गया है, ये आपको करेक्ट करनी है। नेक्स्ट हमें आगे बढ़ना है फ्रेंड्स और देख लेना है कि प्रश्न नंबर नाइन में हमसे क्या पूछे गए हैं। आप देख पा रहे हैं प्रश्न नंबर नाइन, कॉलम में, कॉलम ए में दिए गए शब्दों का मिलान कॉलम बी के शब्दों के साथ आपको करनी है, ठीक है ना। आप देख पा रहे हैं कॉलम ए में कुछ शब्द दिए गए हैं, कॉलम ए क क्लोरोफिल, नाइट्रोजन, अमरबेल, जंतु, कीटभक्षी, आप देख पा रहे हैं। और कॉलम बी में दिए गए हैं जीवाणु, परपोषी, घटपर्णी, पत्ती, परजीवी। ये कॉलम वन और कॉलम बी में कुछ शब्द दिए गए हैं, आपको मिलान करना है। तो फ्रेंड्स मिलान को आपको किस तरह करनी है चलिए देख ले रहे हैं। तो कॉलम ए में आप देख पा रहे हो क्लोरोफिल है, ठीक है ना। तो क्लोरोफिल के लिए आप लिखोगे क्लोरोफिल कहाँ प्रेजेंस होता है, कहाँ उपस्थित होते हैं, तो वो होते हैं पत्तियों में, याद रखना है आपको। अब देख पा रहे हैं कॉलम बी के साथ ये मैचिंग की गई है, क्लोरोफिल पत्तियों में मौजूद होती है, नाइट्रोजन जीवाणु द्वारा ये संश्लेषित होती है, ठीक है ना।
अमरबेल एक परजीवी प्लांट है और जंतु परपोषित होते हैं, जो जंतु होते हैं वो परपोषित कहलाते हैं। और कीटभक्षी जो होते हैं वो है घटपर्णी पीचर पादप। बहुत ही आसान, बहुत ही आसान सा दिया हुआ मिलान है, आपको इसीलिए कर लेना है फ्रेंड्स, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं कि आखिर प्रश्न नंबर टेन में हमसे क्या पूछे गए हैं। आप देख पा रहे हैं प्रश्न नंबर टेन, प्रश्न नंबर दस, निम्न कथनों में से सत्य एवं असत्य कथनों का चयन कीजिए। आप देख पा रहे हैं कुछ सत्य कथन है, कुछ असत्य कथन है, उनको चयन करना है आपको सोच समझ कर, ठीक है ना फ्रेंड्स। नंबर क में पूछे जा रहे हैं कि प्रकाश संश्लेषण में कार्बन डाइऑक्साइड मुक्त होती है, क्या यह बात सही है, क्या यह बात गलत है, क्या यह सत्य है, क्या यह असत्य है। यह आपको बतानी है कि प्रकाश संश्लेषण में कार्बन डाइऑक्साइड मुक्त होती है, यह बात सही है या गलत। तो फ्रेंड्स जैसा मैंने आपको बताया कई बार कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण की जाती है और ऑक्सीजन को लिबरेट या फिर मुक्त की जाती है। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड मुक्त नहीं होती है, मुक्त होती है ऑक्सीजन, इसीलिए यह कथन आपका गलत है, ठीक है ना। आप देख पा रहे हैं आंसर्स में भी गलत लिखा हुआ है, असत्य लिखा हुआ है। नंबर टू हम लोग देख ले रहे हैं हमसे क्या पूछा जा रहा है। नंबर ख, ऐसे पादप जो अपना भोजन स्वयं संश्लेषित कहते हैं मृतजीवी कहलाते हैं। क्या यह बात गलत है या सही है, आपको बताना है। तो फ्रेंड्स यह जो कथन है बिल्कुल पूरी तरह से असत्य है। ऐसे पादप जो अपना भोजन खुद बनाते हैं, स्वयं बनाते हैं, स्वपोषी कहलाते हैं, मृतजीवी नहीं कहलाते हैं, इसलिए यह बात जो है बिल्कुल पूरी तरह से गलत है। नेक्स्ट हमें आगे बढ़ना है और देख लेना है कि प्रश्न नंबर गौ में हमसे क्या पूछे गए हैं। प्रकाश संश्लेषण का उत्पाद प्रोटीन नहीं है। प्रकाश संश्लेषण का जो उत्पाद है, प्रोडक्ट है, वो प्रोटीन है क्या या नहीं है, वो आपको बताने हैं। तो फ्रेंड्स मैंने आपको कई बार बताया कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में जो उत्पाद, जो खाद होते हैं, जो भोजन होते हैं उनके पेड़ पौधे के, वो होते हैं ग्लूकोज, शर्करा, मांड, ठीक है ना, वो प्रोटीन नहीं है जो, यानी इस कथन या कथन पूरी तरह से सच है, सत्य है, ठीक है ना। आप देख पा रहे हैं उत्तर में भी। नेक्स्ट हमें आगे बढ़ना है और देख लेना है कि अगले सवाल में हमसे क्या पूछा गया है। प्रकाश संश्लेषण में सौर ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरण हो जाता है। आप सभी को पता है कि प्रकाश संश्लेषण की पूरी प्रक्रिया में सौर ऊर्जा, जो सूरज की जो ऊर्जा है, ठीक है ना, सौर ऊर्जा हम उसे कहते हैं, उसका रासायनिक ऊर्जा में ट्रांसफॉर्मेशन, उसका रूपांतरण होता है। बिल्कुल सच है ये कथन, ठीक है ना, सत्य आप देख पा रहे हैं। नेक्स्ट हमें आगे बढ़ना है फ्रेंड्स और देख लेना है नंबर 11 में हमसे क्या पूछे जा रहे हैं। नंबर 11 आप देख पा रहे हैं, सही विकल्प चुनिए। कुछ विकल्प आपको दिए जा रहे हैं, कुछ ऑप्शंस आपको दिए जा रहे हैं, सही जो ऑप्शन है उसको आपको चूज करनी है, ठीक है ना। पादप के किस भाग द्वारा प्रकाश संश्लेषण हेतु वायु से कार्बन डाइऑक्साइड ली जाती है? फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि पादप जो हैं वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं, उसके लिए उन्हें कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत पड़ती है और इस कार्बन डाइऑक्साइड को वो वायुमंडल से लेते हैं। लेकिन लेने में जिस पार्ट्स, जिस अंग की आवश्यकता होती है पौधे के, उसे हम कहते हैं रंध्र, और ये रंध्र स्टोमेटा इंग्लिश में कहते हैं। ये रंध्र किसी भी पेड़ पौधे की पत्तियों में उपस्थित होते हैं और जिस पौधे पर रंध्र की जो नंबर ऑफ रंध्र जो होते हैं, संख्या अगर कम होती है, रंध्रों की अगर संख्या कम होती है, तो वो फिर दूसरे प्रोसेस को डेवलप किए हुए रहते हैं। उनमें से एक पेड़ का उदाहरण है सुंदरी का पेड़, याद रखना है आपको, ठीक है ना। ये दलदल वाली जमीन में उगते हैं, ठीक है ना। ये उनके जड़ों से देन क्या होता है, गैसों का ट्रांसमिशन होता है। कुछ बातों को आपको जान के भी रखनी है फ्रेंड्स, ठीक है ना। तो पादप के किस भाग द्वारा प्रकाश संश्लेषण हेतु वायु से कार्बन डाइऑक्साइड ली जाती है, वह पार्ट है पत्तियों के रंध्र, याद रखना है। तो आपको जो आपका जो मेन उत्तर होगा वो आपको आप देख पा रहे हैं रंध्र यहाँ पर चूज किया हुआ पहले से, ठीक है ना। आपको रंध्र चूज करनी है, ठीक है ना, सही विकल्प चुनना है। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे और देख लेंगे कि प्रश्न नंबर ट्वेल्व में हमसे क्या पूछे गए हैं। प्रश्न नंबर ट्वेल्व, सही विकल्प चुनना है। फिर से आपको सही विकल्प चुनना है, आपको चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं, ठीक है ना। वायुमंडल से मुख्यतः जिस भाग द्वारा पादप कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त करते हैं वह है वायुमंडल से मुख्यतः जिस भाग द्वारा पादप कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करते हैं, प्राप्त करते हैं, वह पार्ट कौन सा है? नंबर क जड़, नंबर ख तना, नंबर ग पुष्प, नंबर घ पत्तियां। तो फ्रेंड्स वह पार्ट्स हैं पत्तियों, पत्तियों में ही रंध्र होते हैं जिसके थ्रू, जिसके द्वारा जो पेड़ पौधे हैं वो वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड को प्राप्त करते हैं और गैसों का ट्रांसमिशन भी इसी रंध्र द्वारा ही होता है। याद रखना है आपको कुछ बातों को, यानी ऑक्सीजन को देन वो फिर से लिबरेट भी करते हैं, उन्हें मुक्त करना होता है इसी रंध्रों के द्वारा। यह बात आपको जान लेनी है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स यह था आज का वीडियो, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट के वीडियोस में।